हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे चैनल STUDY POINT में। तो दोस्तों, इसी क्रम में आपके लिए एक और विज्ञप्ति यहाँ पर आ चुकी है, प्राथमिक शिक्षक पौड़ी गढ़वाल। और इस विज्ञप्ति को देख के कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये विज्ञप्ति पुरानी वाली है और इसमें आप रिक्त पद देख सकते हैं, 94 रिक्त पद हैं और ओपन कैटेगरी के लिए 50 पोस्टें, अनुसूचित जाति के लिए 19, अनुसूचित जनजाति के लिए 3, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 13 और ईडब्ल्यूएस के लिए 9 पोस्टें यहाँ पर थी। और इन पे जो विज्ञप्ति है इन पे प्रत्यावेदन मांगे गए हैं 8 नवंबर 2021 तक, यानी कि जिस भी कैंडिडेट का कुछ यहाँ पर त्रुटि रह गई है वो लिस्ट में अपना नाम चेक कर लें और कोई गलती रह जाती है तो वो उस पर प्रत्यावेदन लगा सकता है। और किस तरीके से ये प्रत्यावेदन लगाना है तो आपको क्या करना है कि जिस भी डॉक्यूमेंट में आपकी यहाँ पर गलती नज़र आ रही है वो डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी और उसके साथ एक एप्लीकेशन लिख के आप उसको स्पीड पोस्ट कर सकते हैं। और दूसरा, आप स्वयं कार्यालय में पहुँच के उस डॉक्यूमेंट को दिखा करके उसको ठीक करवा सकते हैं। दो चीज़ें आपको यहाँ पर करनी है। तीसरा, बहुत सारे लोगों को डाउट है जो अभी प्राथमिक शिक्षक की चार सौ इक्यावन पोस्टों पर भर्ती आ रही है, जो कि अल्मोड़ा में आ चुकी है एक सौ चौवन पोस्टों पे, तो उस पर किस तरीके से आपको फॉर्म भरना है, ठीक है। तो सबसे पहले पहला डाउट जो है लोगों का वो ये है कि कौन-कौन लोग इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है, या 50% से कम वाले एलिजिबल हैं या नहीं हैं। तो उसमें साफ-साफ लिखा है कि जिनके ग्रेजुएशन में 50% से कम मार्क्स हैं वो इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं, ठीक। दूसरी लोगों की सबसे बड़ी दिक्कत ये आ रही है कि ये फॉर्म किस तरीके से फिल करना है, या जो उत्तराखंड के निवासी हैं और उनका टेंथ और ट्वेल्थ बाहर से है, किसी अदर स्टेट से है, तो वो लोग इसके लिए एलिजिबल हैं कि नहीं हैं। तो उनको बताना चाहूँगा, मैंने पिछले वीडियो में भी साफ-साफ कहा है कि कोई उत्तराखंड का निवासी है और उसका टेंथ और ट्वेल्थ किसी अदर स्टेट से है और उसके माता-पिता या तो सेंट्रल गवर्नमेंट में है या तो किसी स्टेट गवर्नमेंट के कर्मचारी हैं, तो वो लोग भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। थर्ड था कि यदि कोई अदर स्टेट का है तो वो इस फॉर्म को फिल कर सकता है। तो सबसे पहली बात है, अदर स्टेट का कैंडिडेट तभी इस फॉर्म को फिल कर सकता है, इस पोस्ट के लिए तभी एलिजिबल माना जाएगा जब उसके माता-पिता में से कोई भी आ, सेंट्रल गवर्नमेंट या उत्तराखंड स्टेट गवर्नमेंट का कर्मचारी है या उसकी सर्विस को उत्तराखंड से बाहर नहीं ट्रांसफ़र किया जा सकता है, तभी वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल माना जाएगा, वरना उसको इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं माना जाएगा। तीसरा है यहाँ पर जो रोज़गार कार्यालय है उसमें पंजीकरण ज़रूरी है कि नहीं है, तो हाँ, उसमें रोज़गार कार्यालय में पंजीकरण ज़रूरी है। और जो आपने फॉर्म देखा होगा तो उसमें परफॉर्मा आपको मिला होगा, उसमें आपको लास्ट में एक कॉलम दिखा होगा जहाँ पर आपको अपना रोज़गार कार्यालय में जो आपका पंजीकरण संख्या है, रजिस्ट्रेशन नंबर है, वो वहाँ पर फिल करनी है और उसमें अपनी रजिस्ट्रेशन की डेट भी आपको वहाँ पर फिल करनी है। तीन चार चीज़ें ये हो गई हैं। अब लास्ट में दिक्कत लोगों को ये आ रही है कि जो फॉर्म हमने पोस्ट करना है उसमें डिग्रियाँ पोस्ट करनी है कि नहीं करनी है। तो इसमें आपको फॉर्म के साथ साथ अपनी मार्कशीट के साथ साथ डिग्रियाँ भी आपको पोस्ट करनी है और उनकी संख्या भी वहाँ पर लिखनी है, आपने कितने वहाँ पर डॉक्यूमेंट टोटल लगाए हैं और उनको आप सेल्फ अटेस्टेड भी कर लें। नेक्स्ट जो हम बात करने वाले हैं वो ये है कि जो आपको तीस रुपये का डाक टिकट लगाना है वो किस तरीके से लगाना है। तो आपको क्या करना है, एक छोटा वाला जो इन्वॉल्व आता है तो उस पर आपको तीस रुपये का डाक टिकट लगाना है और उसी डाक टिकट लगे हुए इन्वॉल्व पे आपको अपना एड्रेस भी लिखना है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको करनी है और विज्ञप्ति संख्या भी यहाँ पर लिखी गई है, तो आप लोग यहाँ से देख लें। और इस तरीके से आपको यहाँ पर जो अपना प्रत्यावेदन है वो फिल करना है और अल्मोड़ा वाली पोस्ट पे फॉर्म किस तरीके से भरना है वो भी हमने आपको बता दिया है। तो देखते हैं आगे क्या होता है, कब तक अन्य ज़िलों की पोस्ट आती है। टोटल नौ ज़िले यहाँ पर हैं, सॉरी टोटल आठ ज़िलों पर यहाँ पर फॉर्म आने हैं, एक में आ गया है और सात ज़िले अभी भी बाकी हैं जिन पर चार सौ इक्यावन कुल पोस्टें आनी है, एक सौ चौबीस आ चुकी है। और देखते हैं कब तक अन्य ज़िलों की यहाँ पर विज्ञप्ति आती है। और ऐसा माना जा रहा है कि इसी हफ्ते में लास्ट तक वो सारे जितने भी बाकी ज़िले बचे हुए हैं उन पे जो फॉर्म है वो आने शुरू हो जाएंगे। तो मिलते हैं। यदि आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद, गुड लक।